आरसीवी टेम के घटिया हालत देख बिराट कोली के आँखों में आया आसू जब बिराट कोली आउट हुए तब उन्हें जरा सभी अंदाजा नहीं था कि उनकी टीम की हालत ये हो जाएगी जबार सीवी के टीम के बैक टू बैक बिकट्स किरने लेगे तो बिराट कोली चिस से काफी ज़्यादा हैरान नजर आई जाती दोस्तो इस दोरान बिराट कोली काफी ज़्यादा इमोसनल भी हो गए थे इमोशनल होने के सासाथ बिराट कोली के आखों में आसू भी आ गई और फिर आगे जाकर बोल डाली बिराट कोली ने ऐसी बात इसके बाद अब वो से उसल मीडिया पे काफी जादा संसनी खेज बन चुकी हुई है इसका रिपलाई देते हुए जारुखान ने भी बहुत बड़ी बात बोल दी है बाखेगार दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं इस ख़बर को बिस्तार से तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें काफी जादा मोटिवेशन देगा और हाँ दोस्तों आपके एक लाइक से जो कुछ भी हुआ है वो आगे ठीक भी हो सकता है यह मुकाबला बेहदीर रोमान चक रहा इस मुकाबले में ऐसी ऐसी चीजे सामने निकल कर आई जो लोगों को हैरान भी कर रही है इस मैच का टॉस जीती है केक यार की टीम और पहले बैटिंग करने का नेड़े लेती है बैटिंग करने आए केक यार की टीम पूरे 20 ओबर में 202 रंगा 2040 स्कोर खड़ा कर देती है केक यार की टीम की तरफ से साथ उल्ठाकुर रहमुनला गुरबाज ने सांधार बैटिंग की और फिर इन दोनों का साथ दिया था रिंको सिंग ने उसके वज़े से केक यार की टीम का इतना बड़ा स्कोर आगी जाकर बन पाया और फिर जिसके बाद विराट कोली की टीम बैटिंग करने आती है सुरुआत के तीन ओबर में तो ये सब काफी अच्छा खेलते हैं लेकिन फिर आर सेवी के टीम का बैक टू बैक बिकट गर्णा सुरू हो जाता है विराट कोली के आउट होने के बाद आर सेवी की टीम ऐसे आउट होते हुए चली गई जैसे की मानों की बिकटो की पचर सी लग गई हो जब ये बाद विराट कोली को पता चलती है तो विराट कोली इस चीज से काफी जादा नाराज हो जाते हैं और जिसके बाद विराट कोली खिलाडियों के ऊपर काफी जादा गुस्सा भी होते हैं विराट कोली ने खिलाड़ों की घटिया performance के लिएकर बहुत बड़ी बात बोल दी है विराट कोली ने कहा कि हम हरी मैच मेर रन तो नहीं बनाने वाले हैं टीम में और भी खिलाड़ीय उन्हें भी रन बनाना चाहिए साथी विराट कोली ने ये भी कहा कि मागला मैच पक का जीतने वाले हैं और वह दूसरी तरफ सारो खान जवाब देते हुए कहते हैं वेस्ट आप लग विराट कोली पाखे दोस्तों आपका इस पर क्या कहना है हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा लेकिन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करियेगा